वैसे तो आपने सूजी के बहुत से Laddu बना के खाए होंगे, लेकिन इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो इजी है और पंद्रह दिन तक आप आराम से स्टोर करके रख सकते हैं और इतनी स्वादिष्ट कि आप पंद्रह दिन भी नहीं चल पाएंगे, एक झटके में ख़त्म हो जाता है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vandana ki rasoi में। इसे बनाने के लिए एक पैन में एक चम्मच यानी कि वन टेबल स्पून घी लेंगे और इसमें हमने थोड़े से काजू और बादाम, करीबन दस काजू और दस बादाम लिया है। इसे हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है, बहुत ज़्यादा हमें डार्क नहीं करना है। इस तरीके से क्रिस्पी हो जाए तो इसे हम निकाल लें। ड्राई फ्रूट को जब हम फ्राई करके डालते हैं तो इसका क्रंच बहुत अच्छा लगता है Laddu में, तो आप इसे इस तरीके से ज़रूर बनाएं। तो जैसे ड्राई फ्रूट हमारे अच्छे से फ्राई हो जाए इसे हम निकाल लेंगे और इसी पैन में एक कप सूजी लेंगे। सूजी मोटा वाला लीजिएगा, पतला वाला यहाँ पे यूज नहीं करना है। जिसे हमने उपमा बनाते हैं सूजी से, वही सूजी हमें यहाँ पे यूज़ करना है। और पैन में बिल्कुल घी नहीं होना चाहिए, ये ड्राई इस तरीके से रोस्ट करते हैं। तो सूजी को हमें हल्का सा सुनहरा होने तक भून लेना है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है सूजी को। इस तरीके से हमने करीबन दो से तीन मिनट तक चलाया है और सूजी हमारा बढ़िया से परफेक्ट भून चुका है। बहुत ज़्यादा हमें कलर डार्क नहीं करना है। यहाँ पे गैस को हमने स्लो रखा था और सूजी हमारा तैयार है। तो इसे हम पहले एक बर्तन में निकालेंगे और ठंडा होने देंगे। तो गैस को हमने बंद कर दिया है और इसे एक बड़े से प्लेट में निकाल लेंगे। इसके बाद हमने इस, जिस कप से सूजी लिया था उसी कप से नाप के दो कप हमने यहाँ पे दूध लिया है और सूजी को हमने थोड़ा थोड़ा करके इसी तरीके से दूध में हमें डालते रहना है और कंटिन्यू इसे चलाते रहना है। तो इस तरीके से अगर आप चलाते रहेंगे और दूध में डालेंगे तो कोई लम्स या गुठली नहीं बनेंगे सूजी के, और ये बढ़िया से दूध में मिल जाएंगे। तो इसी तरीके से हमने बढ़िया से इसे मिला लिया है और सूजी के कोई भी लम्स टुकड़े नहीं बचे हैं। हमने पंद्रह मिनट के लिए इसे रेस्ट पर छोड़ देंगे। यहाँ पे अगर आपके पास चीनी का भूरा है तो उसे यूज़ करिए, नहीं तो इस तरीके से वन फोर्थ कप चीनी ले लीजिए और इसे मिक्सी जार में पीस लीजिए, इसका एक पाउडर तैयार हो जाएगा। हमने जिस ड्राई फ्रूट को फ्राई करके रखा था, इस ड्राई फ्रूट को आधा तो हमने कट करना है, आधा इस तरीके से हमने, हमारे पास एक मशीन है जिसे क्रश करते हैं ड्राई फ्रूट, इसे हमें क्रश कर लेना है। जैसे आपको पसंद है वैसे आप यहाँ पे यूज़ करिए। आप चाहे तो चाकू से सारे ड्राई फ्रूट करके कट करके लीजिए या फिर इसे अच्छे से क्रश कर लीजिए जिससे छोटे छोटे टुकड़े में इस तरीके से हो जाए। तो इस तरीके से हमने बढ़िया से क्रश कर लिया है और कुछ ड्राई फ्रूट हमारे बचे हुए हैं जिसे हम चाकू से इसे लंबे लंबे स्लाइस में कट करेंगे दो भागों में। इस तरीके से बड़े बड़े देखने में Laddu के ऊपर जो ड्राई फ्रूट होते हैं वो अच्छे लगते हैं देखने में, तो इस तरीके से हमने लंबे में कट कर लिया है। ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से रखिए, बिना फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट आप यूज कर सकते हैं इस Laddu में। यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं, हमारे जो सूजी और दूध है बढ़िया से एकदम मक्खन जैसा घुल मिल गया है और सूजी जो है एकदम लबाबदार हो गया है। तो बस ये हमारा सूजी जो भुला हुआ है ये एकदम तैयार है। अब हम इसी पैन में डालेंगे जिस पैन में हमने फ्राई किया था ड्राई फ्रूट, इसमें डाल लेंगे और इसी में हमें कोई घी वगैरह भी नहीं डालना है। और जब भी हमें दूध को डालें या सूजी को तो हमें बढ़िया से मिला के डालें। तो हमने बढ़िया से इसे मिक्स करके इस तरीके से पैन में ले लिया है। और यहाँ पे ध्यान रहे कि आप गैस को स्लो पे रखिएगा।
और इसे कंटिन्यू इसी तरीके से चलाते रहिएगा। तो बस थोड़े ही टाइम में देखेंगे तो इस तरीके से जो है ये इकट्ठा होने लगेगा और धीरे धीरे ये सूजी जो है ड्राई होने लगेगा। तो जब आपकी सूजी इस तरीके से इकट्ठा हो जाए या तो हल्का सा पैन छोड़ने लगे या गाढ़ा हो जाए तो इसमें वन टेबल स्पून घी डाल दीजिए, जिससे क्या होगा कि आपकी सूजी जो है ना दानेदार दिखने लगेंगे और इस तरीके से पैन को छोड़ने लगेंगे और इकट्ठा होने लगेंगे। तो बस हमने यहीं पे वन टेबल स्पून घी जो है डाल दिया है और इसे हमें बढ़िया से मिलाना है, जिससे घी जो है सारे सेपरेट हो जाए, बिल्कुल दिखाई ना दे। और जब आपकी घी अच्छे से सेपरेट हो जाए, यानी कि अच्छे से सोख ले सूजी, तब वन टेबल स्पून घी और डाल दें इसमें। टोटल इसमें तीन से चार टेबल स्पून घी जाता है। और जब हम हलवा बनाते हैं या फिर Laddu बनाते हैं तो इसमें कम से कम आधा कप सूजी के साथ आधा कप घी जाता है। लेकिन अगर आप इस Laddu को बनाएंगे तो सिर्फ तीन से चार टेबल स्पून घी लगेगा। तो हमने देखिए बढ़िया से इसे जो है मिक्स कर लिया है और घी हमारा अच्छे से सोक कर लिया है सूजी। तो यहाँ पे हमने वन टेबल स्पून घी और डाल देना है और इसे बढ़िया से चलाते रहना है। तो हमने टोटल थ्री टेबल स्पून घी डाल दिया है और हमने स्पून वही यूज़ किया है जो हमने डेली बेसिस में खाने में यूज़ करते हैं, छोटा सा है। और अगर आप घी को मेल्ट करके नहीं डाल रहे हैं, अगर आप घी घी का यूज़ कर रहे हैं तो टोटल तीन टेबल स्पून घी डालें, क्योंकि जब हम घी को मेल्ट करते हैं तो वो कम हो जाते हैं और इसी तरीके से अगर हार्ड घी डालते हैं तो वो ज़्यादा होता है। तो इसी तरीके से हमने घी को डालते रहना है और इसे कंटिन्यू इसी तरीके से चलाते रहना है। तो धीरे धीरे देखेंगे तो सूजी जो है इस तरीके से दानेदार फॉर्म में आ जाएगा। हमने शुरू से लेके लास्ट तक गैस को स्लो ही रखा है और इसी तरीके से बस हल्के हाथों से इसे चलाते गए हैं और धीरे धीरे सूजी जो है एकदम दानेदार हो गई है और इस तरीके से एकदम जैसे बोलते हैं ना कि सूजी का जो दाना दाना दिखने लगा है। और बस हमें करीबन सात से आठ मिनट लगा है इस सूजी को भूनने में। आपको कहीं से नहीं लगेगा कि ये दूध का सूजी है। अब ये सूजी हमारे भून चुके हैं, हमने इसे प्लेट में निकाल लिया है और ये सूजी देखिए एकदम बारीक दानेदार आपका दिख रहा है हाथों में और हल्का सा ठंडा हो गया है, मतलब हम छू सकते हैं सूजी को। इसके बाद इसमें डाल देंगे हम ड्राई फ्रूट जो हमने इसे कट करके रखा हुआ है और इसी के साथ साथ हम डाल देंगे चीनी जो हमने पीस के रखा हुआ है। वन फोर्थ कप चीनी इसके लिए परफेक्ट है। अगर आप सारे मेजरमेंट को ध्यान में रखते हुए इस Laddu को बनाएंगे तो आपके Laddu एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो हमने सारे चीनी को भी अच्छे से मिला लेंगे और इसके बाद हमें जो इस Laddu को शेप देने के लिए तैयार होना है। तो हमने बढ़िया से इसे मिक्स कर लिया है। गाइस मैं बता दूं, अगर आपको मेरी recipe ज़रा भी पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन का ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे और भी मेरी नई नई recipe आपको मिलती रहेंगी। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। आपका कमेंट हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और बहुत अच्छा लगता है पढ़ने में। तो बढ़िया से हमने मिला लिया है और इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेंगे, जितना हमें जितना बड़ा Laddu बनाना है, छोटा या बड़ा साइज आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। और इसे हमने बढ़िया से इस तरीके से बना लेना है।
और हल्का सा ऊपर से शेप या चिकना बनाने के लिए हाथों में जब Laddu प्रेस करके बनाने के बाद इस तरीके से करेंगे ना तो ऊपर एक अच्छा सा चिकनाहट आएगा और Laddu का शेप एकदम परफेक्ट आएगा। तो इस तरीके से हमने एक Laddu को बना के तैयार किया है और देखिए कितने ज़्यादा स्वादिष्ट लग रहे हैं, कितने परफेक्ट बने हैं Laddu. और इसी तरीके से हम दूसरे Laddu को भी बना के आपको दिखा रहे हैं और ईजिली आप सारे Laddu को बना सकते हैं। और ये बिल्कुल मिश्रण ठंडा हो गया है, आपको कोई किसी चीज़ की टेंशन नहीं होगी। आप आराम से इस Laddu को बना के कम से कम पंद्रह दिन तक आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। लेकिन गारंटी है कि इतने ज़्यादा टेस्टी ये Laddu बनते हैं कि दो से तीन दिन में सारे Laddu ख़त्म हो जाएंगे। तो बस इसी तरीके से हमने सारे Laddu को फटाफट से बना के तैयार कर लेना है। बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार हुई है। लीजिए हमारे सारे Laddu बन गए हैं और इसे हमने इस तरीके से सर्व किया है। गाइस मैं बता दूं कि अगर आपको मेरी recipe पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। एक Laddu को तोड़ के दिखाते हैं और आपको पता चल जाए कितने ज़्यादा सॉफ्ट है, एकदम मुंह में जाते ही घुल जाने वाला Laddu बनके तैयार है। चलिए फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।